नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि GTRE ने Kaveri fighter jet engine develop कर लिया है। हालांकि इसका थ्रस्ट कम है, लेकिन इसे अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल के अंदर इस्तेमाल किया जाना है। तो ऐसे में दोस्तों अब इसके हाई एल्टीट्यूड ट्रायल होने हैं, जिसके लिए दोस्तों इसे रशिया ले जाना था। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि GTRE को फाइनली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसका खुद का फ्लाइंग टेस्ट बेड दे सकती है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कावेरी फाइटर जेट इंजन को रशिया के I L seventy six, जो कि एक फ्लाइंग टेस्ट बेड के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, हाई एल्टीट्यूड ट्रायल के लिए इस्तेमाल किया जाना था हमारे कावेरी इंजन के लिए। लेकिन रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वार चल रहा है उसकी वजह से इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा डिले हो सकती है। लेकिन दोस्तों अब कहा जा रहा है कि जो प्रपोजल दिया गया है उसे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस मान सकती है, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से GTRE कहती आ रही है कि उसे एक I L seventy six transport aircraft चाहिए जिसे वह फ्लाइंग टेस्ट बेड के अंदर कन्वर्ट कर दे, और साथ ही एक यूज्ड मिग 29 भी चाहिए जिसे वह फाइनल ट्रायल के लिए भी इस्तेमाल कर सके। और ये विचार उस समय था जब इस इंजन की टेस्टिंग हो रही थी, लेकिन इसे छोड़ दिया गया क्योंकि 2008 के अंदर जब ये फैसला लिया गया कि कावेरी इंजन को एलसीए प्रोग्राम के साथ में नहीं जोड़ा जाएगा, तो उसके बाद में इसके ऊपर चर्चा बंद हो गई थी। और अभी जो हमारे पास कावेरी इंजन है 46 किलो न्यूटन का थ्रस्ट ये देता है, लेकिन दोस्तों इसका प्रोटोटाइप के अंदर तब तक इस्तेमाल नहीं किया जा सकता जब तक इसके हाई एल्टीट्यूड ट्रायल कंप्लीट न हो। और इसके अलावा GTRE का एक और भी प्रपोजल है जिसके तहत वह एक अपस्केल्ड और डाउनस्केल्ड वेरिएंट इस इंजन का डेवलप करेगी, स्पेशली स्पिन ऑफ प्रोग्राम्स के लिए, लेकिन इसके लिए भी इसे फ्लाइंग टेस्ट बेड की ज़रूरत है। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास एक वीवीआईपी एयरक्राफ्ट भी था जो बोइंग का 747 एयरक्राफ्ट था, एक्स एयर इंडिया का था, और ये भी विचार था कि इसे फ्लाइंग टेस्ट बेड के रूप में बदला जाए, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका है। और साथ ही बोइंग का 747 एयरक्राफ्ट की बात करें तो वर्ल्ड वाइड इसके अंदर बहुत सी दिक्कतें आई है और स्पेयर पार्ट्स की भी कमी है। ऐसे में दोस्तों इसे आगे नहीं बढ़ाया गया। और इसके अलावा एक एयरबस का ए तीन सौ चालीस एयरक्राफ्ट का भी विचार था, क्योंकि इसके अंदर भी चार इंजन लगे होते हैं, इसका साइज भी काफ़ी बड़ा है, और एक इंडियन कंपनी ने लोकली ही इसे एक फ्लाइंग टेस्ट बेड के रूप में बदलने का प्रपोजल भी दिया था। इसके अलावा दोस्तों टेस्टिंग की बात करें, अगर अपस्केल्ड और डाउनस्केल्ड वेरिएंट आते हैं तो हर इंजन को सबसे पहले 30 से 40 घंटे की इनिशियल टेस्टिंग और 50 से 70 घंटे की एक्यूमुलेटिंग टेस्टिंग की ज़रूरत होती है। यानी कि दोस्तों 70 से 80 घंटे की टेस्टिंग ज़रूरत होती है और फिर उसके बाद ही इसे सर्टिफिकेशन मिलता है इंडियन एजेंसीज की तरफ से।
और DRDO already spin off programme के बारे में बोल चुका है कि वह 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट क्लास का जो इंजन बनाएगा, उसके लिए इसे वह डेवलप कर चुका है। और साथ ही जो हमारा कावेरी का अगला वर्जन जो तिहत्तर किलो न्यूटन क्लास का थ्रस्ट देगा, उसके अंदर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और अगर 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट क्लास के इंजन को अपग्रेडेड किया जाता है सिक्स जनरेशन फाइटर जेट के लिए, जो 130 किलो न्यूटन क्लास का इंजन होगा, उसमें भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और ऐसे कई इंजन भी डेवलप किए जा सकते हैं, जैसे marine gas turbine engine, turboshaft engine जो हेलीकॉप्टर के लिए होता है, टर्बोफैन इंजन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के लिए और टर्बोप्रोप इंजन। लेकिन दोस्तों, इन सारे प्रपोजल को जब भी हम पूरा करेंगे तो हमें एक बार रशिया जरूर जाना पड़ेगा। वहां पर इसका I L seventy six flying test bed के ऊपर टेस्ट करना पड़ेगा हर एक कंडीशन के अंदर। तो ऐसे में दोस्तों GTRE engine तो बहुत से डेवलप कर सकती है, लेकिन जब तक उसकी टेस्टिंग ना हो उसे कंप्लीट नहीं माना जाता, क्योंकि हर एक स्पेयर के लिए अलग से डेटा नोट किया जाता है। ऐसे में GTRE को अपना फ्लाइंग टेस्ट बेड हर कंडीशन के अंदर चाहिए। तो ऐसे में दोस्तों देखना होगा, अभी बातचीत फ्रांस की कंपनी सेफ्रन के साथ में और ब्रिटिश कंपनी रोल्स रॉयस के साथ में भी चल रही है जॉइंटली एक इंजन को डेवलप करने के लिए। और सबसे बड़ी बात, फ्लाइंग टेस्ट बेड के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को प्रपोजल दे दिया गया है और माना जा रहा है कि इसे हरी झंडी दे दी जाएगी और इसके लिए एयरक्राफ्ट GTRE को मिल सकता है। और इससे हमारे फाइटर जेट इंजन के अंदर डिले भी नहीं होगी और सारे कार्यक्रम समय पर पूरे भी हो जाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।